बहूनि सन्ति तीर्थानि दिव्य भूमि रसातले, बद्री सदृश्य तीर्थम न भूतो न भविष्यति। अर्थात स्वर्ग, पृथ्वी तथा नर्क तीनों ही जगह पर अनेकों तीर्थ स्थान हैं, परंतु फिर भी badrinath जैसा ना कोई तीर्थ कभी था और ना ही कभी होगा। आज के इस वीडियो में हम आपको लेके चल रहे हैं एक ऐसी जगह जिसे पुराणों में दूसरा बैकुंठ कहा जाता है। ऐसी जगह जहां मान्यता है कि यहां भगवान विष्णु विराजते हैं। एक ऐसी जगह जो भारत के चार धामों में से एक है। ये जगह है उत्तराखंड के चमोली जिले में अलकनंदा नदी के तट पर बसे हमारे बद्री विशाल जी की, जिसे badrinath dham कहा जाता है। इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि आप badrinath dham तक कैसे पहुंच सकते हैं, यहां जाने के लिए किन बातों का खास ध्यान रखना होगा, साथ ही यहां कहां ठहरे, कैसे घूमें, इस तरह की तमाम जानकारी आपको मिलेगी इस वीडियो में। तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। वीडियो पसंद आए तो लाइक और कमेंट करना ना भूलें। साथ ही अपने दोस्तों, रिश्तेदारों को शेयर करें। तो चलिए मेरे यानी इस यात्रा के सूत्रधार Deepak Jha के साथ घूमिए badrinath dham. Badrinath dham जाने के लिए बेस कैंप हरिद्वार है, जहां आप अपने शहर से बस, ट्रेन और बाय एयर आसानी से पहुंच सकते हैं। बस और ट्रेन से आप सीधे हरिद्वार पहुंच सकते हैं। वहीं अगर आप बाय एयर प्लान कर रहे हैं तो आपको सबसे पहले देहरादून पहुंचना पड़ेगा। वहां से टैक्सी लेकर हरिद्वार पहुंच सकते हैं। हरिद्वार से आप बस या टैक्सी से ऋषिकेश, देवप्रयाग, रुद्रप्रयाग, कर्णप्रयाग, चमोली और जोशीमठ होते हुए badrinath dham पहुंच सकते हैं। वहीं अगर आप केदारनाथ यात्रा के साथ ही इस यात्रा को करते हैं तो आप गौरीकुंड से गुप्तकाशी, चोपता, गोपेश्वर और जोशीमठ होते हुए बाय रोड लगभग दो सौ बीस किलोमीटर का रास्ता तय करते हुए करीबन बारह से पंद्रह घंटे में आप badrinath तक पहुंच सकते हैं। badrinath जाने वक्त एक से बढ़कर एक नेचुरल व्यू देखने को मिलेंगे। कहीं हरे भरे पहाड़, कहीं झरने, तो कहीं एकदम से साफ आसमान देखकर जो खुशी मिलती है वो सारे टेंशन को दूर कर देता है। इस रास्ते में आपको कई पुल को पार करना पड़ेगा, जिसकी मदद से आप एक पहाड़ से दूसरे पहाड़ पर जाते हैं।
अभी इस पूरे रास्ते में कंस्ट्रक्शन वर्क जोर शोर से होता हुआ दिखा। इसी के कारण कहीं रास्ता बिल्कुल संकरा हो जाता है तो कहीं अच्छी खासी रोड देखने को मिलती है। लेकिन जोशीमठ के बाद से रास्ता बहुत ही खराब हो जाता है। कहने को तो जोशीमठ से badrinath की दूरी सिर्फ पचास किलोमीटर की है, लेकिन इस रास्ते पर गाड़ी चलाना सबसे मुश्किल हो जाता है। कहीं कहीं पर रास्ता इतना खराब है कि एक गाड़ी भी बमुश्किल ही निकल पाती है। इसलिए यहाँ अपनी गाड़ी से आने वालों के लिए एक सलाह है, अगर आपको पहाड़ों पर गाड़ी चलाने का अच्छा खासा अनुभव है तभी खुद ड्राइव करके badrinath dham आए। यहाँ से एक रास्ता फूलों की घाटी और हेमकुंड साहिब जी के लिए जाता है और ये सीधा रास्ता जाता है badrinath dham के लिए। इस पूरे रास्ते पर आपको कुछ दूरी पर पेट्रोल पंप मिल जाते हैं और जगह जगह पर उत्तराखंड पुलिस की मुस्तैदी के कारण ये रास्ता थोड़ा आसान हो जाता है। यहाँ से पांडुकेश्वर और हनुमान चट्टी होते हुए आखिरकार हम badrinath पहुंच ही गए। ये पार्किंग एरिया है। हालांकि यहाँ गाड़ी पार्क करने की कोई दिक्कत नहीं है। आप जहाँ कहीं भी स्टे करते हैं आपको पार्किंग मिल जाती है, या नहीं तो मेन पार्किंग के अलावा आप रोड साइड पर भी अपनी गाड़ी पार्क कर सकते हैं। अब यहाँ आते आते रात हो गई और प्लान में बदलाव करते हुए आज हमने यहीं स्टे करने का सोचा। इसका फायदा ये हुआ कि हमें यहाँ भी रात के नज़ारे देखने को मिले। यहाँ हमें काफ़ी होटल्स मिले जिसके प्राइस भीड़ के हिसाब से कम या ज़्यादा होते रहते हैं। साथ ही बार्गेनिंग की भी पूरी गुंजाइश रहती है। इससे बचने के लिए आप चाहें तो जी एम वी एन की साइट से भी अपने होटल बुक करा सकते हैं या फिर माणा गांव जाकर भी स्टे कर सकते हैं। थोड़ा ढूंढने पर हमें बारह सौ रुपये में तीन बेड का एक रूम मिल गया, जिसमें गीजर की सुविधा भी है। यहाँ सामान रखकर अब हम चलते हैं मंदिर की ओर। यहाँ से कुछ ही दूरी पर है हमारे बद्री विशाल का मंदिर और करीबन पाँच मिनट में ही हमें मंदिर के पहले दर्शन हुए। ये है badrinath मंदिर का पहला दृश्य। ये लाइट में जगमगाती badrinath मंदिर की बाहरी दीवार, जो आज तक केवल टीवी और मोबाइल स्क्रीन पर ही मैंने आज तक देखी थी, उससे काफी सुंदर लग रहा है। और बगल में बहती अलकनंदा नदी, इसके पानी का तेज कितना तेज है।
जैसे जैसे मैं इस मंदिर के पास जा रहा था वैसे वैसे ही एक खुशी बढ़ती जा रही थी। और सबसे अच्छी बात यह हुई कि हमारे अंदर जाते ही मंदिर का पट रात की आरती के लिए बंद कर दिया गया। यहाँ रात के आखिरी दर्शन नौ बजे तक ही होते हैं। इतने सुंदर दर्शन हुए कि क्या ही कहा जाए। अब ये पट सुबह खुलेंगे और सुबह भी हम दोबारा दर्शन के लिए आएंगे। आज सुबह नहा धोकर हम मंदिर में दर्शन करने को बिल्कुल तैयार हैं। वाह, क्या मौसम है! सुबह में ऐसा दिखता है यहाँ का नज़ारा। यहाँ चारों ओर खाने पीने की काफी दुकानें हैं। इसके अलावा हर तरीके की दुकानें इस रास्ते में देखने को मिलती हैं। यहाँ आप जगह जगह पर तुलसी माला, प्रसाद वगैरह खरीद सकते हैं। और अब हम चलते हैं मंदिर की ओर। यहाँ अलकनंदा नदी के बगल में एक गर्म पानी का कुंड है, जहाँ कई लोग स्नान करके मंदिर में दर्शन करने के लिए जाते हैं। मंदिर की अगर बात करें तो ये मंदिर का बाहरी हिस्सा है जो कि पत्थरों से बना हुआ है और इसमें खिड़कियां एक अलग ही खूबसूरती बिखेर रही हैं। यहाँ इन सीढ़ियों की मदद से मुख्य द्वार तक पहुंचते हैं, जिसे सिंह द्वार कहते हैं। इसी को पार करने के बाद आता है गर्भगृह, जहां दर्शन करने के बाद आप इस प्रांगण में घूम सकते हैं। यहाँ कई देवी देवताओं के मंदिर हैं। साथ ही यहाँ कई संत अपनी जप तपस्या में लीन दिखे। इसके साथ ही हर कोई अपने अपने तरीके से पूजा प्रार्थना करते हुए दिख रहे थे। यहाँ आप विशेष पूजा और आरती में हिस्सा ले सकते हैं, जिसकी डिटेल जानकारी आपके स्क्रीन पर है। यहाँ मंदिर के पट सुबह छह बजे दर्शन के लिए खुलते हैं, जो कि बारह बजे दिन में बंद हो जाते हैं और फिर आप शाम के चार बजे से रात के नौ बजे तक दर्शन कर सकते हैं। badrinath में केदारनाथ धाम की तरह चीजें महंगी नहीं हैं। यहाँ सही दाम पर सब सामान मिल जाते हैं। साथ ही कपड़े, गिफ्ट जैसे अन्य सामान के लिए भी अच्छी खासी मार्केट देखने को मिल जाती है, जहां से आप अपने दोस्तों, रिश्तेदारों के लिए प्रसाद और सामानों की खरीदारी कर सकते हैं। अगर आप badrinath आते हैं तो आप कुछ समय निकालकर माना गांव भी जा सकते हैं, जिसके बारे में डिटेल में जानकारी आप अगले वीडियो में देख सकते हैं।
अगर आपने हमारी केदारनाथ की वीडियो नहीं देखी तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाकर केदारनाथ धाम की वीडियो भी देख सकते हैं। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ लाइक करें, अपने सुझाव कमेंट करें, दोस्तों रिश्तेदारों को शेयर करें और अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब करें। जल्द ही मिलते हैं एक नए वीडियो में। धन्यवाद।